आठ दिन से जारी भीषण युद्ध के बीच रूस और यूक्रेन के बीच आज हो सकती है दूसरे दौर की बातचीत। रूस के प्रतिनिधिमंडल बातचीत के लिए पहुंचा। बेलारूस पोलैंड के बॉर्डर पर होगी बात। बेलारूस ने तस्वीरें जारी कर यूक्रेन रूस के बीच दूसरे दौर की बातचीत का दावा किया है। बेलारूस में बातचीत के लिए हंटर हाउस है तैयार। यूक्रेन की मीडिया के हवाले से बड़ी खबर, रूस Zelenskyy को हटाकर विक्टर यानुकोविच को यूक्रेन का राष्ट्रपति बनाना चाहता है। पूर्व राष्ट्रपति विक्टर पुतिन के करीबी माने जाते हैं। रूस के लीक सीक्रेट दस्तावेज के अनुसार यूक्रेन पर हमले का प्लान अठारह जनवरी को तैयार हो गया था और हरी झंडी मिल गई थी। बीस फरवरी से छह मार्च तक चलनी है लड़ाई। यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय ने जारी किए दस्तावेज। यूक्रेन युद्ध के बाद पहली बार रूस ने अपने सैनिकों की मौत का आंकड़ा जारी किया है। कहा, यूक्रेन से जंग में अब तक उसके करीब पाँच सौ सैनिक मारे गए और करीब सोलह सौ सैनिक घायल हुए हैं। यूक्रेन से जंग पर रूस का दावा, यूक्रेन के दो हज़ार आठ सौ सत्तर सैनिकों को मार गिराने और पाँच सौ बहत्तर को बंधक बनाने का दावा किया। जंग के बीच रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव की बड़ी धमकी, कहा तीसरा विश्व युद्ध परमाणु हमले वाला और महाविनाशकारी होगा, यूक्रेन को परमाणु शक्ति नहीं बनने देंगे। यूक्रेन के मीडिया का बड़ा दावा, कहा जंग में रूस के दो सुखोई विमान ध्वस्त हुए, यूक्रेन का भी मिग उनतीस विमान नष्ट हुआ। रूस यूक्रेन युद्ध का आठवां दिन है आज। यूक्रेन में लगातार हमले कर रहा है रूस। कीव, खार्किव, सूमी, लवीव समेत कई शहरों में एयर अलर्ट, लोगों को बंकरों में जाने को कहा गया है। यूक्रेन के एक और शहर कोनोटॉप को रूस की धमकी। कोनोटॉप के मेयर का दावा, बोले रूस ने सरेंडर ना करने पर शहर तबाह करने की धमकी दी। रूस के रक्षा मंत्रालय ने अपनी सेना की तस्वीरें भी जारी की हैं। यूक्रेन के युद्ध क्षेत्र में सक्रिय रूसी फौज के फाइटर प्लेन निगरानी करते नजर आए। पश्चिमी यूक्रेन के शहर लवीव में भी लगातार हवाई हमले की चेतावनी। अलर्ट के बाद लोग इमारतों के शीशे के आगे लोहे की चादर लगाने के लिए जुटे हुए हैं ताकि हवाई हमले से होने वाले शॉक वेव का रोका जा सके, शॉक वेव को। यूक्रेन से बाहर जाने का सिलसिला है जारी। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक युद्ध के चलते अब तक आठ लाख चौहत्तर हजार से ज्यादा लोग यूक्रेन छोड़ चुके हैं। यूक्रेन में जंग के फ्रांस ने रोमानिया में मौजूद नेटो सेना के लिए बड़ी तादाद में हथियार भेजे। सबसे बड़ा मालवाहक जहाज एंटोनोव ने से बुखारेस्ट रवाना हुआ। ऐसे में नेटो देशों ने कहा है कि रूस की सेना अगर यूक्रेन से आगे बढ़ती है तो मुंहतोड़ जवाब मिलेगा। भारतीय छात्रों को हर हाल में खार्किव छोड़ने के लिए कहा गया है। जैसे तैसे खार्किव छोड़कर निकले छात्रों का एक ग्रुप लवीव पहुंचा। इस ग्रुप से एबीपी न्यूज के सहयोगी प्रणय उपाध्याय ने बात की।
बहुत ज़्यादा ओवर चार्ज कर रहे हैं, सौ डॉलर मांग रहे हैं पर स्टूडेंट।
जैसा कि देखा गया है यहाँ पे आठ सौ से हज़ार लिया जाता है, तो यहाँ पे ये लोग हमसे सौ सौ डॉलर मांगे, जो कि सौ डॉलर हो रहा है आज के टाइम में तीन हज़ार करीबन हो रहा है।
हमारे क्लासमेट्स कुछ बचे हुए हैं, कुछ हॉस्टल्स में, कुछ अपने फ्लैट्स में।
यूक्रेन में फंसे भारतीय छात्रों को लेकर वायुसेना के तीन globe master C seventeen Hindon airport पर पहुंचे। रोमानिया करीब दो सौ, हंगरी से तकरीबन दो सौ बीस और पोलैंड से दो सौ आठ छात्र लौटे हैं।
वहाँ की जो सिचुएशन है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और लाइक वहाँ पे स्टूडेंट्स को बहुत हेल्प की ज़रूरत है। लाइक जो लोग वहाँ भी रह गए हैं, हम बहुत थैंकफुल हैं कि हमें भी यहाँ से वहाँ से इवैक्यूएट किया गया।
एबीपी News आपको रखे आगे।